नमस्ते, मेरा नाम अनिल शारदा है, आप द पंचायत देख रहे हैं। अभी दो दिन पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सुबह सुबह लाइव आकर पूरे देश से माफ़ी मांगी, किसानों से माफ़ी मांगी और उन्होंने कहा कि हम तीनों कृषि कानूनों को वापस ले रहे हैं। बहुत बड़ी बात उन्होंने कही कि उनकी तपस्या, जो सालों से तपस्या थी किसानों को खुश करने की, उन्हें आबाद करने की, उन्हें दो गुना कमाई करवाने की, उस पर उन्होंने अपने आप को फ़िलहाल उनको लगता है कि गलत चीज़ें हो गई और उनके फैसले गलत हो गए और किसानों को वो खुश नहीं कर पाए या फिर कुछ किसानों को वो खुश नहीं कर पाए, ऐसी वो बात कर रहे हैं। और माफ़ी मांगते हुए उन्होंने तीनों कृषि कानूनों को वापस करने की बात कह दी और कहा कि इस महीने जो शीतकालीन सत्र शुरू होगा आखिर में, तो उसमें ये पूरा कार्यवाही भी शुरू हो जाएगी कि कागज़ उसके कैंसिल किए जाएं। अब समझने वाली बात है कि जब से इन्होंने कहा है तब से लेकर के अब तक भारतीय जनता पार्टी से आने वाले नेताओं ने, बड़े नेताओं ने बहुत सारे ऐसे बयानबाजी की जिसमें साफ तौर पे ये कहा जा रहा है कि किसान बेसिकली क्या है कि किसानों को बेवकूफ़ समझने की या तो कोशिश हो रही है या फिर उन्हें बेवकूफ़ ही समझा जा रहा है। वो बार बार ये चीज़ कह रहे हैं। अभी साक्षी महाराज ने कहा, उसके बाद राजस्थान में राज्यपाल हैं कलराज मिश्र, उन्होंने कहा कि ये जो कानून है, तीनों कृषि कानून, ये वापस आ सकते हैं। अब अगर वापस आ सकते हैं तो क्या ये समझा जाए, किसान क्या ये समझें कि वापस से अगर वो अपना प्रदर्शन पीछे कर लेते हैं तो वापस से उनको दोबारा से ये प्रदर्शन शुरू करना पड़ सकता है, क्योंकि किसी भी हो हो भी सकता है कि उत्तर प्रदेश और आने वाले जो पांच राज्यों में इलेक्शंस हैं उनको ध्यान में रखते हुए, उन्हें केंद्र में रखते हुए ये बहुत बड़ा एक भाजपा सरकार की ओर से पीछे हटने का कदम किसानों के प्रति दिखाया गया है। हालांकि वो कह रहे हैं कि बड़ा दिल है प्रधानमंत्री का, यानी कि एक साल में सात सौ से ज़्यादा किसानों के देहांत शहीद होने के बाद लगता है कि प्रधानमंत्री ने अपनी दया भावना दिखाई है और भारत के किसानों को जीवित रखने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर अपना बड़ा दिल दिखाते हुए इस पूरे कानून को वापस कर लिया। अब आप समझिए कि अगर प्रधानमंत्री ने इतने साल बाद ही, मतलब एक पूरा साल बीतने के बाद, एक पूरा बारह महीने लगभग होने को जा रहे हैं, छब्बीस नवंबर को आपने देखा था कि गाजीपुर बॉर्डर, सिंघू बॉर्डर और टिकरी बॉर्डर पे किसान अलग अलग राज्यों से आके, पंजाब हरियाणा से आके वहाँ पे प्रदर्शन करना शुरू कर दिए थे और उस दौरान किस तरीके से उन लोगों के साथ जो दुर्व्यवहार हुआ वो भी आप लोगों ने देखा। कई सारे ऐसे नेता भी कह रहे हैं कि भाजपा सरकार और नरेंद्र मोदी की जो सरकार है केंद्र में, उसने किसानों के ऊपर किसी भी तरीके से जाति करने की कोशिश नहीं की, लेकिन आपने देखा कि गाजीपुर बॉर्डर से लेकर के तमाम बॉर्डर्स पे जो किलें बिछाई गईं, बड़े बड़े बोल्डर लगाए गए ताकि किसान बाहर ना आ सकें। छब्बीस जनवरी की घटना भी आपको याद होगी ही, उस दौरान मैं भी ग्राउंड पे था, रिपोर्ट कर रहा था गाजीपुर बॉर्डर से, मैंने देखा था कि किस तरीके से आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे थे। उस दौरान एक किसान शहीद भी हो गया था। युवा किसान जो कि कनाडा रहता था, वहाँ से आया था हिंदुस्तान और प्रदर्शन में शामिल होने के लिए गाजीपुर बॉर्डर पहुँचा हुआ था, जहाँ पे उस उस पूरे प्रदर्शन के दौरान I T O पे उसे गोली लगी और वो शहीद हो गया। बावजूद इसके भी अगर आप पूरे तरीके से देख लें तो उत्तर प्रदेश का जो इलेक्शन है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जो भारी किसान आप देख सकते हैं, राकेश टिकैत जहाँ से आते हैं, वो किसान पूरे तरीके से नाराज हैं। और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भाजपा के पास कुल अट्ठासी सीटें हैं, करीब एक सौ बीस सीटों में से अट्ठासी सीटें भाजपा के पास हैं। आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जिन भी जिलों में चले जाएं, शामली में चले जाएं, मुजफ्फरनगर में चले जाएं, बड़ौत बुडाना में चले जाएं, आगरा में आप आ जाइए, अलीगढ़ में आप आ जाइए, बुंदेलखंड के कुछ इलाके हैं उनमें चले जाइए, बांदा में चले जाइए, हर जगह लगभग सीटें जो हैं वो भाजपा के पास है। संसदीय क्षेत्र तो है ही, बाकी जितने भी विधानसभा हैं वो भाजपा के पास हैं। लेकिन इस बार जो ग्राउंड रिपोर्ट हम लोग करने गए थे तो उस दौरान हमें मालूम चला कि आर एल डी के साथ समाजवादी पार्टी का गठबंधन होने के बाद थोड़ा सा मजबूती इन लोगों को देखने को मिल रहा है। वहाँ के तमाम किसान भी ये कह रहे हैं कि हम हमारा जो वोट होगा वो आर एल डी का होगा और समाजवादी पार्टी का होगा। तो ये पूरा पश्चिमी उत्तर प्रदेश भी तय करता है कि राज्य में सरकार किसकी बनेगी। तो ये डर तो एक बड़े पैमाने पर सता ही रहा है और पूरा देश जो आक्रोशित है भाजपा सरकार के खिलाफ जिस तरीके से, उसे भी ध्यान में रखते हुए भाजपा को लगता है कि उत्तर प्रदेश तो शायद हाथ से निकल जाए, लेकिन बाकी जो राज्य हैं उन्हें भी तो संभालना है। तो हो सकता है कि ये जो फैसला वो लोग लेके आए हैं और जिस तरीके से किसानों को एक लुभाने की कोशिश की गई है, उससे बाकी के जो पांच राज्य हैं उनमें भी उनको फ़ायदा नज़र आता है। और इन सारी चीज़ों को लेकर के अब फिर से जिस तरीके से उत्तर प्रदेश और तमाम राज्यों में जो इलेक्शंस हैं उसकी सरगर्मियाँ जो बढ़ चुकी हैं, नेताओं का आना जाना लग चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पिछले एक महीने में कई बार उत्तर प्रदेश आ चुके हैं। अभी हाल ही में कुशीनगर एयरपोर्ट का उद्घाटन करने के लिए पहुंचे थे, अभी पूर्वांचल एक्सप्रेस के लिए पहुंचे थे। तो जिस तरीके से केंद्र के नेताओं का उत्तर प्रदेश में आना जाना बढ़ रहा है, उससे साफ ये तय हो रहा है कि वो किसी भी तरीके से यहाँ के किसानों को, यहाँ के आम लोगों को अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हैं। हालांकि तीन सौ सीटें भाजपा के पास है। उसने दो हज़ार सत्रह में उन्नीस मार्च को आ, आ, शपथ ग्रहण के दौरान आ, जब योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बने थे तो तीन सौ सीटों से आ, उत्तर प्रदेश में भाजपा की सरकार बनी थी। हालांकि गठबंधन तब भी थे और आज भी कोशिशें की जा रही हैं कि गठबंधन किया जाए, लेकिन तब दिक्कत हो जाती है जब साक्षी महाराज जैसे लोग, और साक्षी महाराज को तो एक पल के लिए आप साइड कर भी दीजिए, कलराज मिश्र जैसे बड़े नेता अगर ये बयान दे कि कृषि कानून वापस आ सकता है तो किसानों को सतर्क होने की जरूरत है कि वो बस एक बार में ही इस पूरे फैसले को मान ना लें और आखिर तक डटे रहें और यह भी सुनिश्चित कराएं, सिर्फ फार्म प्रोटेस्ट तीन कृषि कानून ही नहीं है, इसके बाद भी है, लैंड इक्वेशन का मामला है, उसे भी लेकर के करना चाहिए। कि जब बड़ा आंदोलन होता है ना, तो बड़ा आंदोलन को खड़ा करने में बहुत लंबा वक्त लगता है और अगर ये वक्त इतने लंबे समय के बाद से आज आया है कि पूरे देश और दुनिया ने देखा कि किस तरीके से किसानों ने अकेले सरकार को झुकाने के लिए पुरजोर कोशिश की और आज सरकार को झुकना पड़ा, तो इस आंदोलन को मेरे हिसाब से मरने ना दे करके और भी जो समस्याएं हैं जो सरकार से मांगे हैं आम जनता की, उन्हें भी जुड़ना चाहिए और इस पूरे आंदोलन को और मजबूत बना करके अपनी मांगों को सरकार से मंगवाना जरूरी है। महंगाई, लैंड इक्वेशन और भी कई सारे प्राइवेटाइजेशन को भी लेकर के आप देख ही रहे हैं कि क्या क्या समस्याएं हो रही हैं। तो ये पूरी एक सिनेरियो है पूरा का पूरा, जिस तरीके से भाजपा और एक साल में देखने के एक साल में देखने को आपको मिला कि सितंबर के महीने में दो हज़ार बीस में जब ये कानून आया और तब से जो अखबारों के छोटे छोटे कटिंग्स में जब पूरा प्रदर्शन था, आंदोलन था, वो नवंबर से एक व्यापक रूप लेके खड़ा हुआ और दो ठंड बरसात की रातें, गर्मी किसानों ने झेला वहाँ पे और आज वो इस मौके पर पहुँच गए हैं कि प्रधानमंत्री को खुद आकर माफ़ी मांगकर ये चीज़ करना पड़ रहा है। लेकिन डर इस बात का भी है कि अगर दोबारा से वो कानून लागू होते हैं तो फिर क्या दोबारा से किसानों को अपने प्रदर्शन को इकट्ठा करना पड़ेगा। तो ये बड़ी चीज़ है। फिलहाल किसानों को सोचना चाहिए इसमें क्या वो आगे करेंगे। राकेश टिकैत और अन्य जो आ, किसानों के मोर्चे हैं वो बेहतर इस बात को समझ सकते हैं और आगे की तैयारी करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मेरा नाम अनिल शारदा है, आप द पंचायत देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।